तो आइए सीरिया, टर्की से अब और ऊपर की ओर चलते हैं, यानी कि यूरोप की ओर। हम सब जानते हैं इटली की राजधानी क्या है? रोम। तो बोला रोम का नाम ये रोम कैसे पड़ा? क्या लोग वहां रोम करते रहते थे, घूमते फिरते रहते थे? वेल, रोम का नाम पड़ा फ्रॉम राम। जिस प्रकार से हम बोलते हैं नासा, नासा यानी नासिका, इसको इंग्लिश में हो गया नोज, आ हो गया ओ, सो राम हो गया रोम, सो रोम। सो वास्तव में रोम का जो नाम पड़ा है श्री रामचंद्र जी के नाम पे पड़ा है। वेल, कौन सा वो दिन था जिस दिन इस रोम नाम के साम्राज्य को स्थापित किया गया? That day was 21st of April 753 BC। अच्छा, सो 21st of April 753 BC को क्या था जी? वेल, उस दिन थी रामनवमी। हाँ, रियली? यस। तो राम जी के नाम पे उस स्थान का नाम रखा गया रामनवमी के दिन। आपको बोले हाँ ये वो तो, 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 तो तुक्के से हो गया होगा, ऐसे थोड़ी सब जगह बस तुक्का ही घुसा दो। नहीं जी नहीं, रामनवमी का दिन था। बल्कि ऑस्ट्रस्कैंस जो कि वहां के रहने वाले निवासी थे, उन्होंने कई ऐसी पेंटिंग्स बनाई हैं गुफाओं के अंदर, वॉल्स के अंदर, और वो सारी पेंटिंग्स डिपिक्ट करती हैं श्री राम जी की लीलाओं को। जैसे कि उसमें पेंटिंग्स हैं, श्री रामचंद्र जी हैं, साथ में लक्ष्मण भी हैं। ये क्लियरली दिखाता है yes there is Ram, Lakshman and Sita, और साथ में सीता मैया भी हैं जिनके हाथ में कुछ हर्ब्स हैं, श्रब्स हैं, और ये बार बार आते हैं, बार बार आते हैं। सो ये क्लियरली डिपिक्ट करता है that yes in Italy there was culture of Shri Ramchandra, there was bhakti of Shri Ramchandra, there was civilization in connection to Shri Ramchandra. तो इटली में ही स्थान है रोम, और इटली के ही दूसरे एंड पे एक और स्थान है, उसका नाम है रेवेना। ये रेवेना नाम का जो स्थान है बेसिकली ये रावण के नाम पे रखा गया था, और दोनों स्थानों को यानी कि रोम को और रेवेना को इटली के दोनों एंड्स पे डायमेट्रिकली ऑपोजिट इसलिए रखा गया बिकॉज ये श्री राम का प्रतीक है और ये रावण का प्रतीक है, तो इसीलिए Ravenna that means connection to Ravana. So कहीं ना कहीं इटालियंस की मानसिकता के अंदर श्री राम की लीलाएं थी। It is 100% confirmed.